आप लोग को के questions में से एक question ये भी होता है कि अगर divine masculine अपने counterpart को miss कर रहे हैं तो contact क्यों नहीं करते या initiative क्यों नहीं लेते आज का वीडियो इसी topic पे है divine masculine miss करने के बाद भी twin claim को contact क्यों नहीं करते बात क्यों नहीं शुरू करते बात तो बिल्कुल सही है if they are missing their divine feminine तो contact ना कर पाने की क्या वज़े हो सकती है वीडियो को शुरू करने से पहले मैं रुपाली आप सब का आपके अपने channel ascension में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ कभी कभी कुछ चीजें जो बाहर से सही दिखाई दे रही होती है वो अंदर से टूटी हुई बिखिरी हुई होती है divine masculine divine feminine के जैसे दिन में कई-कई बार अपने counterpart को miss करते हैं याद करते हैं, सोसते हैं, बात करना चाहते हैं, फिर से पैच अप करना भी चाहते हैं, पर कई बार कुछ Masculine's Initiative नहीं ले पाते, जिनके पीछे कुछ खास Reasons होते हैं, आईए जाने, आज के वीडियो में क्या है वो? तो कुछ 8 Reasons मैं कलिक की हूँ, Reason No.1, कई बार मिस करने के बाद भी Divine Masculine's अपने काउंटर पार्ट को मैसेज या कॉंटेक्ट इसली नहीं कर पाते, क्योंकि उन्हें लगता है कि आप अपनी लाइफ में बहुत आगे निकल चुकी है, So they don't want to invade your happy life, Second Reason Divine Masculine's कहीं बार इसली भी नहीं काउंटेक्ट कर पाते, चाहे वो जितना भी मिस कर रहे हैं अपने Divine Feminine को, क्योंकि उन्हें डर होता है कहीं उनके काउंटेक्ट करने से आपकी marriage life ना खराब हो जाए, क्योंकि true twin flame कभी भी अपने counterpart को दुखी देखना नहीं चाहेगा या चाहेगी, Reason No.3, काफी ज्यादा मिस करते हुए भी Divine Masculine's या runner twin flame अपने Divine Feminine को इसलिए contact नहीं कर पाते हैं, क्योंकि उन्हें लगता है कि वो अपने Divine Feminine के लायक नहीं है, वर्थ इशू बहुत होता है Divine Masculine's का, Reason No.4, Divine Masculine's लगातार मिस करने के बाद भी अपने twin flame को contact क्यों नहीं कर पाते, DM अपने DF को मिस करते हुए भी कई बार इसलिए contact नहीं कर पाते, Fear of Rejection, उनके साथ बहुत major factor होता है Fear of Rejection, क्योंकि separation DM के दोरा initiate किया गया होता है, तो ऐसे में उनके अंदर ये घर कर जाता है, कि चलो उसने, नहीं मैंने उसे reject किया, मतलब आपने नहीं, उनकी Divine Feminine नहीं उन्होंने reject किया था आपको, पर अग उन्हें लगता है कि अगर वो contact करने की कोशिश किये, और आपने इस बार reject किया, तो ऐसे में उन्हें फिर से rejection जेलना पड़ीगा, क्योंकि उनकी life में कई कई बार उन्हें rejection जेलने पड़ी होते हैं, चाहिए वो family member से, parents से, siblings से या partner से, या married life से rejection जेलने पड़ते हैं, इस लिए DM contact नहीं कर पाते हैं, क्योंकि जब तक उनके karmic account balance नहीं होते, DM चाहकर भी contact नहीं कर पाते, जब तक उनके साथ किसी और का karmic बंधन, karmic account हैं, वो उसमें बने रहेंगे, इसलिए karmic account जब तक पूरा नहीं हो जाता, DM divine masculine contact नहीं कर पाते हैं, reason number six, probably सबसे important reason, eight reasons मैं दोंगी, जो six अभी discuss करने जा रही हूँ, यह सबसे important reason, यह है जब DM अपने DM को miss करते, वे भी contact नहीं करते, क्योंकि उन्हें accept करने में problem होती है, क्या? क्या accept करने में? कि कैसे इतना intense love, वो किसी ऐसे person के लिए feel कर सकते है, जो पहले से ही merit है, या उम्र में उनसे बड़ी है, काफी बड़ी या काफी चोटी है, या फिर religion में फर्क है, मान लिजे वो हिंदू है, या कोई दूसरा Muslim या कोई और religion की, या उनकी D.A.F. same gender है, हाँ जी, same gender D.A.F. twin flames भी होते हैं कभी-कभी, not all, not always, but कभी-कभी, सबी same gender जो कपल हैं, वो बिल्कुल twin flame नहीं होते, बठाबठा, कुछ-कुछ होते भी हैं, या फिर उनसे social status में, काफी better हों अगर D.A.F., तो उन्हें लगता है, या काफी अगर नीचे हों, तो उन्हें लगता है, कि कैसे ये miss math सा, उन्हें कैसे ऐसे लव हो सकता है, इस तरह के differences में, means, not their type or family culture difference, तो उनके type का तो नहीं है, जो उनकी अब तक की source थी, status match, religion match, age gap इतने से ज़ादा नहीं हो, उम्र में बड़ी नहीं हो, या छोटी नहीं हो, something जो भी उनके साथ scene हो, तो अब तक वो सूच बिल्कुल उसको digest नहीं कर पाती, कि वो कैसे ये एक out of the way जाके, एक mismatch type प्यार को इतना intensity, उस प्यार में उस लड़की या उस लड़के में फील कर पा रहे हैं, तो इसलिए वो अपने आपको रूखने की कोशिश करते हैं, चाहे इतना intense प्यार है, लेकिन वो समझना ही अपने माइन में समझना नहीं चाहते, कि ऐसे कैसे मालीजिए उनकी DF merit है, किसी और spouse से थो उनको हमेशा ये लगेगा, कि कैसे हो किसी merit person से, merit lady या merit gentleman से प्यार कर सकते हैं, क्योंकि आज तक तो उन्होंने अपने दिल में कभी ये बात सोचा नहीं था, कि उन merit से प्यार करेंगे, तो ये चीज सबसे important reasons में से एक है, reason number seven, DM अपने DF को miss करते हुए भी contact का initiation, इसलिए नहीं कर पाते, because they don't want to get into longing, craving feelings, as they contact, as they cannot handle the intensity, क्योंकि उन्हें डर होता है, कि शायद वो फिर अपनी life normal way में lead नहीं कर पाएंगे, क्योंकि separation उन्होंने call किया, separation जैसे ही हुआ, वो जैसे तैसे अपने आपको manage कर लिए, कितना भी miss कर रहे हैं अपने divine feminine को, अपने counterpart को, लेकिन वो फिर से back of the mind एक डर उनके mind में रहता है, कि फिर से वही longing, फिर से वही परिशानी, फिर से वही craving, फिर से वही vulnerability, फिर से वही over intensity, कैसे manage कर पाएंगे अपने workplace में भी, मान लीजी काम वो अगर business करते हो, जोब है या family उनकी है, तो वो डर जाते हैं कि नहीं, अब जब दूर हो ही गए हैं, तो दूर ही रहें, so they think better stay away, 8th and the last reason, reason 8 and the last, यह है, divine masculine का ego, जिसमें शामिल होता है, पास्ट में fail हुए relationship, या break ups, जिसके चलते उनमें anger issue, भी रहता है, DM को लगता है कि अब तक जितने भी relationship में वो खराब हुए, उनके जितने भी relationship खराब हुए, तो यह भी खराब ही हो जाएंगे, क्योंकि हाँ, divine masculine masculine के relationship बहुत ज़्यादा खराब हुए रहते हैं, उनके घर में ही, उनके कार्मिक रहते हैं, उनके work field में, उनके घर में, उनके friend zone में कार्मिक persons होते ही होते हैं, तो उनको यह लगता है कि जैसे वो सब खराब हुए, वो अगर divine feminine के साथ re-contact करेंगे, यह भी खराब होगा, उन्हें लगता है कि अगर आपके साथ कुछ ऐसी incidents, यह भी एक बात है, उन्हें लगता है कि अगर आपके साथ कुछ ऐसी incidents, जिसमें आप दोनों ने एक दूसरे को हट करने में, कोई कसर नहीं छोड़ा था, क्योंकि जब separation होता है न, बहुत सारी sessions में, मुझे सुनने को मिलता है, आप लोग खुद ही admit करते हैं, जब वो details में पुछती हूँ, कि separation में, पहले separation call तो वही करते हैं, DM 100%, लेकिन आप लोग भी separation में, काफी कुछ exchange करते हैं अपनी बातें, जो कि palatable नहीं होता, जो कि acceptable नहीं होता, जो कि कोई भी soul को hurt कर सकता है, तो वो तो कहती हैं, आप लोग भी hurt करते हैं, hurtful words आप लोग भी कहते हैं, हो सकता है, आप लोग खुदी उनकी बातों को hurt, उनकी बातों से hurt हुए रहते हैं, इसलिए आप लोग कहते हैं, ये भी मैं admit करती हूँ, लेकिन हाँ, आपके तरफ से भी, hurtful बाते होती हैं, तो उनको ये असा लगता है, कि जब आप hurtful बातें उस वक्त की थी, वो अब तक भूल, भूलाने की लाग कोशिश करें, वो सारी बातें याद रहती हैं, बीएम को, जैसे आप लोग आप लोगों को याद रहती हैं, divine masculine की कहीं सारी बातें, तो आप लोग की सारी बातें भी प्यार भरी, और तकरार भरी दोनों ही बातें, डीएम को याद रहती हैं, तो ऐसे में, वो सोचते हैं, कि फिर से अगर वो contact, आपके सार्श शुरू करें, तो फिर थोड़ी दिन ठीक रहेंगे, ठीक रहेंगा, सारा चीज, सारे रिष्टे, फिर से हो सकता है, उनको आप से कुछ ऐसा सुनना, या देखना पड़े, ऐसी जो बात हैं, जो पैल टेबल नहीं है, जो उनको अच्छी ना लगे, तो तब ऐसे में, वो initiate करने में घबराते हैं, कि कहीं फिर से वही repeat ना हो जाए, तो ये eight reasons, कि क्यों अपने counterpart को, क्यों divine feminine को इतना प्यार करते हुए भी, इतना miss करते हुए भी, divine masculine initiative नहीं लेना चाहते हैं, ज़्यादातर cases में लेते हैं, जब आप लोग inner work करके, healing करके, heal कर लेते हैं अपने आपको, अपने soul wounds को, सब कुछ heal जब आप कर लेते हैं, तब contact करते हैं, धीरे धीरे ही सही, वो contact शुरू करते हैं करना, लेकिन, कुछ-कुछ DM, इतने stubborn होते हैं, इतने egoist और इतने ज़्यादा anger उनमें रहता है, कि वो लोग initiative नहीं कर पाते हैं, या नहीं लेना चाहते हैं, चाहे वो जितना भी miss कर रहे हैं, वो अपने emotions को suppress कर लेते हैं, लेकिन contact नहीं कर पाते हैं, तो यह eight reasons था, आप देखिए, आप लोगों में आपके DM में, आपके divine masculine में कौन सा feedback ता हैं, क्योंकि यह eight reasons में, अगर अभी आपके divine masculine स्वान टेक्ट नहीं कर पाए हैं, inner work आप लोग किये जा रहे हैं, फिर भी, तो कुछ ने कुछ ने कुछ ने कुछ निकल के reasons आएगा, हो सकता है, reasons तीन चार भी सामने आए, जरूरी नहीं कोई एक ही reason हो, और यह भी जरूरी नहीं कि जो आज है, वो समय वैसे ही हर दिन रहेगा, हर दिन हो तना एक समान, right, तो बिल्कुल समय बदलता है, समय बदलता है, समय बदलने में देर नहीं लगती, तो जो आज नहीं contact कर रहे हैं, बिल्कुल यह possible नहीं है, कि वो कल भी ना करें, परसो भी ना करें, हो सकता है, दस दिन बात करें, हो सकता है, एक साल बात contact, वो करें, तो आप लोग को, अगर आप लोग तो इन्फ्लेम हैं, अप लोग को उम्मीद नहीं चोड़नी चाहिए, सिर्फ आप अपने उपर वर्क करें, बहुत बहुत थिर्फ सारी प्यार और ब्लेसिंग्स के साथ यहीं पहिन करते हूँ वीडियो, ओम नमस्षिवाए,